जो ये एरिया हमने दिखाया है ना जो यहां पर एक टापू के उपर मतलब जो टापू इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह सबसे उच्छी जगह है जो यह मकान बने हुआ है उस साइड में भी हम दिखावांगे आपने एक मकान बने हुआ है यहां पर इनके पसू और सारा सिस् अगर और बारिस होगी या पिछे से पाणी आ गया तो यहां पर इनके पसूओं को बनने का रस्ता भी नहीं है मैं गाओं में लिजाने के लिए भी रस्ता नहीं है क्योंकि सारा मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो थोड़ी ही लंबी जरूर होगी देख लो इसकी दिवार यह वो किसान है जिनके खेत में मतलब पाणी बहुत ज़्यादा हो और इसका जो मतलब माप दिखाएंगे पाणी का इस खेत के अंदर कितना माप है तो इनसे देख लेते हैं मतलब यह गोड़े तो नहीं टेक रहे हैं खेत में खड़ी है फिल आ ले मतलब थोड़े पूट के आसपास मतलब लाठी ले रहे आपकी यह इतना पाणी तकड़े बोलो सुनता को नी खड़े हो तरह पाणी जो गई भी नहीं हाँ यह देख सकते हैं मतलब है पाणी के अंदर पूरी तरह की लगाते हुए इतना पाणी हो गया लग कितना पाणी हो गया होगा पूटका है बुटा नुगण लेरे वह मनना कोनी वेरा क्या फुटका हूं मैं लठी तन ताजालास को लग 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 च्यार फुटका आसपास पाणी इसके खेत में है और सारे इसे तरिया है मतलब कोई थोड़ा आगन आगे अपने पहरे चालगी दिखाओ यह देख सकते हैं अराम अराम से कवर कर सकते हैं मतलब देखने वाड़े देख सकते हैं यहाँ पर इनकी फसल बिलकुल बरबाद हो चुकी है जो कि 15-20 दिन पहले जो जीरी का काम कमपलीट हो चुक्या था और आज बिलकुल चोपट हो गया है और इन किसानों के चेरे पर बिलकुल भी मायूसी नहीं है क्योंकि आगे आजा थोड़ा क्योंकि इन इतनी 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 वड़ी फैक्टरी है जिसकी कलपना नहीं कर सकते वह कहते हैं एक किलो के अंदर 50 मतलब नाज निकार सकता है तो भी इनके मतलब चेरे पर मायूसी नहीं पूरी मतलब हो इनकी फस होगी आपकी जितने ट्यूबल है वो खराब हो चुके जो मकान उनकी छत गिरने लग रही है जहां तक भी नजर जाने लग रही पाणी पाणी या तो बियार में ऐसा मतलब दर्श से दिखाई देगा आपने या कोई अरब सागर या बंगाले की खाड़ी में इतना पाणी द बाई का सकता नहीं पैदल आ रहे है पैदल भी मतलब बहुत ज्यादा कि चड़ और आगे तो बहुत ज्यादा दो एकड में पाणी है तो मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को सरकार तक प्रसासन तक जरूर पुछाए क्योंकि यहां पर आके इन किसानों की सुद ली जा सके और कुछ ने कुछ इनका उपाया किया जाए तो यहां पर जो ट्यूवल दिखाई देन लग रहे हैं आपको इसका कुवा था कुवा पूरी तरह से मतलब गरस्त हो चुका है जमीन के इंदर दस चुका है ट्यूवल अहां गिर चुका है और आने वाड़े टाइम में छे मिने में जैसे की फसल की बिजाई होगी उस टेम पे फिर पचास जारिया लाख रुपे लगाओगा इसको पर किसान यानि की लागत लागत ही रहेगी है किसान की बैनी फिट का तो ना मिनी रहा तो इस दारी चाल लगें देखें देखा वाज गान यारा इवरा पटगा इनकी सैकेंड विचालरी है रिकोडिंग भी होना लागत ले अरजनू के नूं मैं कूं आई सारा करूंगा रोक लगी ये बाई सिसाय गाउं की मड़ा राजप्रा साइड में जिसको डैबर बोलते है उस कैमरा की नजर जारी है वहाँ तक जल ही जल दिखाई दे रहा होगा आपको चोईरूं ओड से और जल कोई थोड़ा नहीं है लगबग लगबग तीन सड़े तीन चेर फिट के आसपास जल है और बड़ी भारी नोबत आगे किसानों को सारी जीरी डूप चुकी है और जो प